हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरी नेक्स्ट वीडियो में। आज हम करेंगे प्रवासी-भारतवासी के कुछ शब्दों के बारे में। महत्वपूर्ण शब्द है, तो मैंने सोचा क्यों ना इस पर भी एक वीडियो बनाई जाए आपके लिए, क्योंकि हर एक शब्द की इम्पोर्टेंस है अपने स्तर पर। क्योंकि एक शब्द अगर DICTATION में 3 या 4 बार आता है तो आप खुद ही डिसाइड कर लो कि आपकी वो DICTATION कंप्लीट होगी क्या नहीं होगी, है ना। तो हर शब्द की इम्पोर्टेंस को मद्देनज़र रखते हुए हमें किसी भी शब्द को छोड़ के नहीं चलना है कि कभी ये सोचे कि ये क्या आएगा, आने में पता नहीं क्या आ जाए भाग्य में, तो इसलिए। और जो इससे सेकंड वाली वीडियो अपलोड की थी भारतीय संस्थाएं, तो उसमें मैंने क्वेश्चन पूछा था व्यंजन कितने हैं, तो फिर से अगेन लक्ष्मण कुमार का करेक्ट आंसर है 33, मतलब 33, और उसने डिटेल में आंसर दिए हैं। पर मैं एक बात नोट कर रहा हूँ दोस्तों, आप कोई कमेंट नहीं कर रहे हो, तो प्लीज़ कमेंट किया करो। आंसर गलत हो या सही, आप अपनी राय भी ज़रूर दिया करो, जिससे कि हमें भी उत्साह मिले और आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियो बनाने का हौसला बने। तो आज का क्वेश्चन भी हम वीडियो के एंड में पूछेंगे। तो चलिए ज़्यादा टाइम ख़राब ना करते हुए अपनी वीडियो को कंटिन्यू करते हैं। जैसे कि अपना टाइटल भी है प्रवासी-भारतवासी, तो इसको मैं थोड़ा डिवाइड करके लिखा है, प्रवासी को अलग, भारत को अलग और वासी को अलग, क्योंकि अगर इसकी वजह से तो आउटलाइन एक बनेगी, अगर ये तीनों शब्द अलग अलग भी आ जाते हैं तो आप उनको भी इजीली बना पाओगे, इसलिए। तो समझते हैं पहले प्रवासी। तो जब ये साथ में है ज्वाइंट में, तो हम इसको कैसे बनाएंगे, ये प में र का हुक, फिर भारत के लिए ये भय, और फिर प्रवासी। अब ये देखना दोस्तों, ये प्रवासी और वासी में क्या है, इसमें बस पर ऐड है। तो जब इसको हम हटा देते हैं तो ये हो गया प्रवासी। और इसको एक बात और, इसको थोड़ा आगे काट दो, क्यों? क्योंकि ये लास्ट में ई है, अगर वास लिखेंगे तो हम इसको ऐसे बना देंगे। तो ये अब इसको प्रवासी पूरा हो गया और वासी और ये भारत। तो देखा आपने, एक आउटलाइन में आपने कितने आउटलाइन कितने शब्द सीख लिए। तो चलते हैं अगले शब्द पर। अगला शब्द अपना है स्टेट, सेटलमेंट। तो पहले स्टेट बनाएंगे, तो ये ट में स और फिर ट में स और फिर ये थोड़ा काट कर ल और फिर मैं अगेन ये स्टेट सेटलमेंट। ये हमने किसके लिए काटा, ये ल का हुक, नहीं तो हम इसको अगर ये हुक नहीं देते तो हम इसको ऐसे भी बना सकते थे, पर हमने ये हुक ल के लिए दे रखा है। अगला शब्द अपना थोड़ा अटपटा सा है, फेडरेटल ट्रेड मलाया स्टेट्स। इसकी आउटलाइन फै कटता है तो उसके लिए पहले हम डैश और फिर इसके लिए डी के लिए ट में और फिर मलाया स्टेट। फिर भारतीय मजदूर, भारतीय मजदूर। अगला शब्द मलाया रिजर्वेशन एक्ट। तो ये हम पहले मैं बनाया, फिर ल, फिर इसके अंदर जय और र, और चाहे तो हम यहाँ हुक लगा सकते हैं सन का, नहीं तो हम इसको एक्ट से भी काट सकते हैं। हमने कैसे काट दिया एक्ट के लिए। फिर है मलायावासी, तो मैं ल और ये वासी के लिए हल्का सा डैश निकाल देंगे। अगला शब्द औपनिवेशिक सचिव, औपनिवेशिक सचिव। तो ये तो इन शब्दों की आपको आउटलाइन से ज़्यादा हिंदी में प्रैक्टिस करने की ज़रूरत पड़ेगी I think. इनकी आउटलाइन तो आप इजीली सीख लोगे, पर जब इनको ट्रांसलेट करोगे ना तो इतने बड़े शब्द हर बच्चे को तो नहीं, पर फिर भी बहुत से बच्चों को इसको हिंदी में ट्रांसलेट करने में कठिनाई आएगी, तो हिंदी पे भी आपको जोर देना है। अगला शब्द अपना कॉलोनियल सेक्रेटरी। तो क में ल का हुक देते हुए नए बनाएंगे और फिर सेक्रेटरी। अगला शब्द अपना एजेंट जर्नल। तो ये ज, ये न और ये ट, और फिर जर्नल के लिए काट देंगे।
अगला शब्द अपना यूनाइटेड प्लाइस एसोसिएशंस, तो पहले यूनाइटेड का यह बनाएंगे, फिर प्लाइंस के लिए प में ल का हुक और लास्ट में सन्स। अगला शब्द अपना सेंट्रल इंडियंस असेंबली, तो स में पहले न में स सेंट, तो थोड़ा इसको बड़ा करेंगे, फिर इंडियन के लिए न, फिर असेंबली के लिए मैं में स और फिर ल। आपको इतनी बड़ी आउटलाइन बनाने की ज़रूरत नहीं है, प्रैक्टिस करते टाइम आप इतने में भी काम चला सकते हो ये, बट आपको समझाने के लिए है कि आपको समझ में आए। तो ये शब्द को मैंने फिर से अगेन बनाया है, ये वाले को, ये मैंने यहाँ वैसे तो अच्छे से समझा दिया था, फिर भी मैंने इसको फिर से लिखा है। स्टेट सेटलमेंट, तो ये फिर से ये स्टेट, ये सेटल और ये मेंट। ये थी दोस्तों आज की वीडियो और आज का क्वेश्चन। हम मैं की आउट पिछली में तो मैंने नए का पूछा था क्वेश्चन, वो अभी तक मुझे आंसर नहीं मिला, इसलिए मैं किसी का कोई नाम नहीं ले सकता। आज का क्वेश्चन है, हम मैं को लाइट बनाते हैं, पर जब इसको डार्क कर देते हैं तो इसमें क्यों करते हैं, तो आपको ये बताना है कि क्यों करते हैं, किस रीजन से करते हैं। तो अब दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। किसी शब्द को छोड़ना नहीं है, अगर बोलने में भी कठिनाई आए तो आप उसको ये ऐसे याद कर लो कि आप उसको सुन के तो एज ए टिक्स लाइन बना सके और उसको फिर ट्रांसलेट करके लिख सके। ठीक है, क्योंकि मैं एक बात गारंटी से कह सकता हूँ, अगर आपने एक शब्द छोड़ा किसी रीजन से तो आगे चलकर आप 100 शब्द छोड़ोगे। अगर एक बार प्रॉब्लम क्रिएट होने लग जाती है ना तो वो होती जाती है। मुझसे भी बहुत से शब्दों का उच्चारण ठीक प्रकार से नहीं कर पाता, पर फिर भी मैं उसको ये सोचकर अवॉइड नहीं करता कि मैं तो वीडियो बना रहा हूँ कि मैं उच्चारण ठीक से नहीं कर पाऊँगा तो उसको कैसे मिलेगी। तो मैं ये सोच लेता हूँ अगर मैं उच्चारण ठीक कर नहीं पा रहा, क्या पता उसको देखने वाला उच्चारण ठीक कर ले और उसकी आउटलाइन तो ठीक ही है ना, मैं बना रहा हूँ और वो उसको यूज करके कहीं उसका कहीं हाथ तंग ना हो जाए। सारी बात ये है कि मैं किसी भी शब्द से मुझसे उच्चारण हो या ना हो, मैं आपके सामने हर आउटलाइन बना के दिखाना चाहता हूँ, जिससे कि आपकी DICTATION में अगर वो शब्द आ जाए तो आप 1% तो मुझे याद करोगे कि मैंने उस वीडियो में देखी थी। क्या पता उसी शब्द की से आपकी कोई अच्छी जॉब लग जाए। ठीक है दोस्तों, और ज़्यादा ज्ञान ना देते हुए मिलते अब नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.